So hello my beautiful souls, welcome to my channel People Tarot. So guys, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे अगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। So good morning everyone. So guys, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ गाइस, aapki shadi kisse hogi? Okay, who will you marry guys, कौन होगी वो पर्सन, कब तक होगी शादी गाइस, ये आज हम ये सब चीज़ें देखेंगे। ओके सो गाइस, यहाँ पे फर्स्ट पाइल है स्ट्रेटजी। अगर आपको ये कार्ड पिक करना है तो आप इंट्यूटिवली इस कार्ड को पिक कर सकते हो, और अगर आप अपने नाम का पहला अक्षर पिक करना चाहते हो तो आप अपने फर्स्ट पाइल को पिक कर सकते हो गाइज। ओके, अगर आपके नेम के इनिशियल्स ए से लेके एम के बीच में तो आप फर्स्ट पाइल, अगर एन से जेड है तो गाइज आपको सेकंड पाइल पिक करनी है। आपको ऑप्शंस गाइज जूम पे करके दिखा दूंगी मैं, ठीक है, आप उस वहाँ से पिक कर लेना, ठीक है। सो केयरिंग कनेक्शन है यहाँ पे। ओके, सो ये, ये कार्ड भी आप पिक कर सकते हो, बहुत अच्छा कार्ड है। सो गाइस दोनों ही पाइल्स आपके लिए हैं, ठीक है, आप दोनों ही देख सकते हो, या जो भी आपसे रेजोनेट हो वो आपके लिए होगी। ओके, टाइम स्टैम्प डिस्क्रिप्शन में होंगे गाइस, एंड ऑल्सो अगर आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हो तो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ओके, एंड अगर आपको पर्सनल रीडिंग बुक करवानी है तो गाइस वहाँ से ही आप लोग मुझे कर सकते हो, ठीक है, डीएम कर सकते हो। एंड अगर आप वहाँ नहीं हो तो कमेंट सेक्शन में भी आप बोल सकते हो। ओके, सो गाइस स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट aapki shadi kisse hogi, कौन है आपके future spouse. Okay so guys ये डेक मैं यूज़ करूँगी, ठीक है, बट मैं आपको इम्पोर्टेंट मैसेज इसके थ्रू देना चाहती हूँ कुछ, ठीक है। सो गाइज अगर आपके नेम के इनिशियल्स ए से लेके एम के बीच में आते हैं तो गाइज यहाँ पे आपके लिए स्ट्रेटजी कार्ड आया है। तो गाइज इसका मीनिंग यही है कि आपके जो भी पर्सन है ना, जो भी आपकी लाइफ में आपके डेस्टिन मतलब फ्यूचर स्पाउस होंगे जो गाइज, वो डेस्टिन्ड होंगे। ओके, लाइक आप दोनों ही, ऐसा नहीं है कि आप दोनों आ, कुछ ना कुछ मतलब आप दोनों लव मैरिज करोगे ऐसे भागकर, मतलब ऐसा नहीं होने वाला है, ठीक है, या घर वालों ने कर दी ऐसी होगी, ठीक है, ऐसा नहीं है। ये यूनिवर्स की तरफ से स्ट्रेटजी, यूनिवर्स की तरफ से ही प्लान बनाया जाएगा कैसे आपको मिलवाना है, ठीक है। अनएक्सपेक्टेडली भी आप लोग मिल सकते हो ऐसी सिचुएशंस में जब आपने जान सोचा भी नहीं होगा कि यस आप लोग मिलोगे, तब आप लोग मिल सकते हो, ठीक है। गाइस आपके लिए यहाँ पे 21 नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है। ओके, 3 नंबर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है एंड ऑल्सो 2 एंड 1 भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ओके, सो आपके लिए कहा जा रहा है यूनिवर्स ही प्लान करेगी गाइस, ओके, सब कुछ, एंड यूनिवर्स की तरफ से ही आप दोनों को मिलवाया जाएगा। आप डेस्टिन्ड पार्टनर हो सकते हो गाइस। ओके गाइस, सभी से रेजोनेट नहीं होगी, अगर आपसे रेजोनेट होगी तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपसे 10% भी रेजोनेट होती है गाइस तो बहुत अच्छी बात है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं गाइस यहाँ, यहाँ से टैरो से। ओके, वैसे मैं आज आपके लिए न्यू टैरो कार्ड्स को यूज़ करने वाली थी, बट मेरी विश हुई कि कल ही कर लेंगे, ठीक है। I don't know why आज मेरा मन नहीं किया, ठीक है, वो डेक निकालने का। न्यू डेक मैंने आपके लिए मंगवाया है, ठीक है। सो यहाँ से देख लेते हैं गाइस, सबसे पहला कार्ड है seven of cups. Okay so guys, अगर मैं आपको बताऊं ये कार्ड ना अभी अभी मेरे से गिरा था, ठीक है, बट मैंने सोचा कि अगर आना होगा दोबारा आ जाएगा, तो एक बार शफल करके मैंने फिर से निकाला। तो गाइज ये कार्ड आ चुका है सेवन ऑफ कप्स का। क्वीन ऑफ कप्स है यहाँ पे, फोर ऑफ कप्स है, कप्स के कार्ड्स आ रहे हैं गाइज। यहाँ पे सीधा यही पता चल रहा है, यहाँ पे पाइसिस का कार्ड होता है, ये भी गाइज वाटर साइन का ही है। आपके जो भी पर्सन होने वाले हैं, चाहे वो गर्ल चाहे बॉय हैं, जेंडर गाइज जो भी हो, आप जो भी हो आप देख सकते हो, चाहे आप मैरिड हो चाहे अनमैरिड। यहाँ पे गाइज आपकी मैरिज के रिलेटेड रीडिंग है तो कोई भी देख सकता है, अनमैरिड, मैरिड, सिंगल, ठीक है, आ, कोई भी जो भी आप सोचते हो अपने आप को, ठीक है। डाइवोर्सी पीपल्स भी देख सकते हैं गाइज। ओके, सबसे पहली बात सभी कप्स हैं, पाइसिस भी वाटर साइन ही है। आपके पर्सन बहुत इमोशनल होने वाले हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा लाइक एकदम से ही उनको लाइक जैसे होता है ना बच्चों को समझाना पड़ता है ना, ठीक है। आपका मून, मून आपका चंद्रमा सातवें घर में हो सकता है आपके बर्थ चार्ट में। ओके, बहुत इमोशनल होंगे, मतलब बहुत जल्दी उनके दिल पे बात लग जाती होगी, ठीक है, वो बहुत जल्दी हर्ट हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे भी कप्स का ही कार्ड है, लास्ट एंडिंग भी सिक्स ऑफ कप्स से ही हुई है, four of cups, six of cups and seven of cups. Okay, so bottom of the deck is emperor and two of pentacles. Okay, nine of wands and यहाँ पे किंग ऑफ कप्स, मतलब क्वीन ऑफ कप्स तो पहले से ही बैठी है। मैंने कहा आपको कि यस डेस्टिन्ड पार्टनर ही होने वाले हैं, तो गाइस यहाँ से ये आपको पता चल गया होगा कि यस आप लोग डेस्टिन्ड हो, यूनिवर्स ही आपको मिलवाएगी, उनके प्लानिंग से ही आप दोनों मिल पाओगे। ओके, आपके पास अभी या फिर आने वाले टाइम में बहुत सारे ऑप्शंस होने वाली हैं, ठीक है। आपको पिक करना है किसी एक पर्सन को अपने लिए एंड आप उसको पिक कर लोगे, मेरे हिसाब से पिक कर लोगे, ठीक है, because आपकी आंखें तो इसी पर्सन के ऊपर हैं कि यही पर्सन चाहिए मुझे, बट कोई और भी ऑप्शंस हो सकते हैं आपके पास फैमिली वालों की तरफ से या कुछ और, जैसे होता है ना तीन चार रिश्ते आगे उसमें से एक ढूंढना है कि कौन सा आपको पसंद आया, ठीक है। सो uh, यहाँ से वही चीज़ें दिख रही हैं, तीन चार नहीं, कुछ कुछ लोगों को तो सौ सौ दो दो सौ आते होंगे, ठीक है। सो, मतलब वो चीज़ है कि ऑप्शंस बहुत हैं, बट इस पर्सन के ऊपर आपकी नज़र चली जाएगी और यही पर्सन आपको पसंद आएंगे। ओके, ये आपके डेस्टिन्ड पार्टनर होंगे।
फोर ऑफ कप से आपको पास्ट में गाइस बहुत सारी ऑप्शंस मिली भी हैं, बट आपने उसको मतलब लिया नहीं है, उन ऑप्शंस को पिक ही नहीं किया है। आपको कहा जा रहा है कि इस बार पिक कर लीजिए, आपके लिए अच्छा रहेगा ये option. Okay, so fourth cup है ये, ठीक है, आपके लिए बहुत अच्छी यूनिवर्स की तरफ से दी जा रही है ये कप। ओके, सो यहाँ पे आपको बोला जा रहा है ये कप गाइस आपको दिया जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से, गिफ्ट है आपके लिए। ओके, सो आप इसको पिक कर लोगे तो आपकी शायद लाइफ आगे जाकर बहुत अच्छी हो जाए। आपको लग रहा है कि आपके साथ धोखा किया जा रहा है या आपको पास्ट में बहुत धोखे मिले हैं, क्या ये रिश्ता मेरे लिए ठीक होगा या नहीं। ओके, सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स है, five of swords and two of swords का भी यहाँ पे साइन बन रहा है, मतलब लड़ाई झगड़े फाइट्स वगैरह होती रही हैं उन पीपल्स के साथ जिन जिन्होंने आपने जो, जो भी आपके साथ पहले थे, ठीक है, लोग। एंड यहाँ पे टू ऑफ स्वॉर्ड्स पे कंफ्यूजन रही है, यहाँ पे भी ऑप्शंस ही दिखा दिया, टू मतलब ऑप्शंस गाइस, एक होता है तो वो होता है इंडिविजुअल। ओके, सो दो लोग या तीन चाहे दस आ जाए वो ऑप्शंस ही मानी जाएंगे। सो यहाँ पे आपके पास पहले भी ऑप्शन थी, ठीक है। सो यहाँ पे guys ace of pentacles and यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल्स पे आया। सीरियस मैंने, मैंने सोच रही थी फोर ऑफ कप्स आ गया, six of cups and seven of cups आ गया, फाइव ऑफ कप्स क्यों नहीं आया, ठीक है। सो फाइव ऑफ कप्स यहाँ पे बैठा है। ओके, सो अलोननेस की फीलिंग्स भी हैं यहाँ पे, ठीक है, अकेलापन भी दिख रहा है, बट यूनिवर्स आपको जब रिवॉर्ड दे रही है एक कप देकर तो आप उससे हैप्पी नहीं हो। I don't know why आप क्यों नहीं देख रहे हो उसको, ठीक है। एंड यहाँ पे है, या फिर वो आपकी जो भी आपने सिचुएशंस रखी होंगी उस पर, मतलब जो भी आपकी, अ, मांगे होंगी उसके ऊपर खड़ा नहीं उतर रहा होगा वो रिश्ता या फिर कुछ भी, ठीक है। आपको चाहिए कि आपका जो रिश्ता है वो आपकी विश फुलफिल की जाए, ठीक है, विश की यूनिवर्स की तरफ से आपकी विश फुलफिलमेंट हो उसमें, ठीक है। The emperor है यहाँ पे, एम्परर गाइस ये आपको यही बताता है कि आपकी लाइफ में, अ, बहुत ज़्यादा ईगो वाले पर्सन होते हैं, या आपके फादर की तरफ से ही शादी करवाई जाएगी। ओके, आपकी, आपके पापा ही ये रिश्ता लेकर आ सकते हैं, या गाइज ये आपके अगर पर्सन की एनर्जीज हैं तो गाइज वो थोड़े से ईगो वाले होंगे, मैच्योर होंगे, एज में भी बड़े हो सकते हैं आपसे एंड ऑल्सो मैच्योर भी होंगे, ठीक है, उनकी लाइफ में मैच्योरिटी दिख रही है उनके अंदर, ठीक है। Ace of pentacles money wise बहुत अच्छे हो सकते हैं ये पर्सन, गवर्नमेंट जॉब हो सकती है इनके पास, जॉब होगी, ठीक है, ऐसा नहीं कि जॉब नहीं है इनके पास, ठीक है। या फिर ये पर्सन भी पास्ट में बहुत धोखे खाए हैं तो इनको लगेगा कि यस आप इनके soulmate हो। सिक्स ऑफ कप से soulmate की ही वाइब्स आ रही हैं यहाँ पे, ठीक है। यूनिवर्स के ही तरफ से ही आप दोनों को मिलवाया जाएगा। व्हील ऑफ फॉर्चून है यहाँ पे, ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में ये जो पर्सन है ना यूनिवर्स की तरफ से ही मिलवाया जाएगा। आपने स्ट्रेटजी कार्ड को ही पिक किया ना, ये गाइस व्हील ऑफ फॉर्चून का ही कार्ड है। ओके, एंड यहाँ से आप देख सकते हो व्हील ऑफ फॉर्चून ही आ चुका है, ठीक है।
सो यही गाइस आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं पर्सन। ऑफ कोर्स आपके, अ, डेस्टिन्ड पार्टनर होने वाले हैं, ये आपके soulmate होंगे। ओके, आपसे आपके सोल फैमिली भी हो सकते हैं, इनकी जो फैमिली होगी वो आपकी सोल फैमिली हो सकती है। इंट्यूटिव हो सकते हैं गाइस ये पर्सन बहुत ज़्यादा, ठीक है, या आप लोग इंट्यूटिव हो, ठीक है। एंड यहाँ पे ये भी दिख रहा है क्वीन ऑफ कप्स है यहाँ पे। ओके, ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में ये पर्सन इमोशनल होंगे बहुत ज़्यादा, मैंने आपको पहले बताया जैसे, ठीक है, बहुत लव करेंगे, आपकी केयर करने वाले होंगे ये। Strength, okay, rest and rejuvenation, women holding a heart, journey, community, and last one is envy. Okay, so guys ये सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स इसी का भी कार्ड हो सकता है कि आपको धोखा देने वाले लोग भी बीच में आ सकते हैं, जो आपसे जलस करते हैं, जो आपको अच्छा नहीं समझते हैं, ठीक है, वो पर्सन भी आपकी लाइफ में दस्तक दे सकते हैं बीच में, ठीक है। एंड लाइक किसी ने गलत नज़रिए से आपका ये रिश्ता करवा दिया हो, लाइक फॉर एग्जांपल वो आपका अच्छा नहीं चाहते हैं, बट गाइज ये रिश्ता इतना अच्छा हो आपके लिए कि यस ये पर्सन आपके लिए ऑफ कोर्स आपके डेस्टिन पार्टनर है, उनको लगेगा कि यस ये इसके लिए कुछ नहीं होगा, इस इनका फ्यूचर कुछ नहीं होगा, ठीक है, अ, जलसी के तौर पे कुछ हो गया, ठीक है, बट यहाँ पे ये दिख रहा है कि यस ये पर्सन आपके लिए बेस्ट होंगे। डार्क में से बाहर निकलकर आप रोशनी की तरफ चले जाओगे। ओके, वो लोग जैसा आपका चाहेंगे वैसा नहीं होगा, उसके उलट ही होगा। ओके, मतलब अच्छा होगा जो भी होगा, ठीक है। रेस्ट एंड रिजुविनेशन गाइस, आपको थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए भी बोला जा रहा है। या आपके जो पर्सन है ना वो थोड़ा सा पीसफुल नेचर के हैं, शांत रहने वाले हैं, शांत स्वभाव उन, उनका है, ठीक है। वुमेन होल्डिंग अ हार्ट है यहाँ पे, आपको बोला जा रहा है आप लोग अपनी लाइफ में, अ, यहाँ पे क्वीन ऑफ कप्स की ही एनर्जीज हैं गाइज, ये भी, ठीक है, क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जीज हैं ये। सो, आपको बोला जा रहा है आप लोग बहुत इमोशनल हो या आपके पर्सन बहुत इमोशनल है। केयर नेचर आप, उनका केयरिंग नेचर है आपको लेकर, ओके, फेमिनाइन एनर्जीज में है वो आपके, ओके, चाहे वो गर्ल है चाहे बॉय है, ठीक है, या ये आपकी भी एनर्जीज हो सकते हैं, ठीक है, वाइसा वर्सा भी हो सकती है। सो एंजल ऑफ स्ट्रेंथ है, स्ट्रेंथ बना के रखनी है, या आपके पर्सन बहुत स्ट्रेंथफुल हो सकते हैं। उनकी जॉब कैरियर के बारे में अगर जाने तो एथलीट हो सकते हैं, बॉक्सर हो सकते हैं, पुलिस में हो सकते हैं, जहाँ पे मार्स, मंगल, अ, या यहाँ पे सूर्यदेव, अथॉरिटेटिव पोजीशन, ओके।
ये सब चीज़ें देख रही है because यहाँ पे भी एम्परर है, ठीक है, गवर्नमेंट जॉब दिख रही है उनके पास, हाईएस्ट गवर्नमेंट जॉब, ठीक है। लाइक कुछ ऐसा हो सकता है, बड़ी जॉब हो सकती है उनके पास, ठीक है। यहाँ पे जर्नी है, जर्नी गाइस आप दोनों की जर्नी स्टार्ट होगी, soulmate चाहे twinflame, ओके। आप दोनों किसी जर्नी को तय कर सकते हो, या फिर गाइस जो जहाँ पे भी आपकी शादी होगी वो थोड़ा दूर हो सकते हैं आपके पर्सन, या कोई बड़ी जर्नी जैसे लाइक फॉर एग्जांपल या तो कोई पुल पार करके जाना पड़ता होगा वहाँ पे, या फिर गाइस बहुत दूर, मतलब जैसे कहते हैं ना समुंदर पार करके जाना पड़ रहा है आपको, या ऐसा हो सकता है कि आपको अपना सामान बांधना पड़ रहा है एंड वहाँ जाना पड़ रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे ऑफकोर्स सामान तो हर कोई लेकर जाता है, अपना बैग्स ले लेकर जाता है, ठीक है। बट यहाँ पे मुझे लॉन्ग डिस्टेंस दिख रहा है जहाँ पे भी आपकी शादी होगी, ओके, कम आपकी कम्युनिटी में ही होगी। कम्युनिटी का इस कास्ट रिलीजन भी हो सकता है, ऑफकोर्स कास्ट कास्ट या फिर अगर कास्ट नहीं तो रिलीजन में तो होगी ही होगी। अगर आप हिंदू हो तो वो भी हिंदू होंगे, ठीक है, मतलब अपने भगवान को मानने वाले होंगे। अगर आप मुस्लिम हो, चाहे कोई भी कैटेगरी के मुस्लिम हो, लाइक होता है ना जैसे जैसे हिंदुओं में होता है, बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं, ठीक है, सो मुस्लिमों में भी होती होंगी, सो मुझे नहीं पता, बट यस ऐसे मतलब आपकी कम्युनिटी में ही होगी, ओके, आपकी शादी। आपके लिए फिफ्टी नंबर इंपॉर्टेंट होता है, nineteen, ten, one, two, seven, twenty, forty four, eight, ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ओके। सो गाइस यहाँ पे आपको यही बताया जा रहा है कि आपकी लाइफ में आपकी जो आ, आपकी शादी होने वाली है वो गाइस आपकी कम्युनिटी में ही होगी, ओके। सो यहाँ पे यही आपके लिए मैसेज है। सो गाइस यहाँ पे आपके लिए और देख लेते हैं क्या मैसेजेस हैं आपके लिए। aapki Shadi किससे होगी, कब तक होगी गाइस हम लास्ट में देखेंगे, ओके। आपके टाइमिंग भी देख लेंगे हम लोग। सो uh, मुझे यहाँ पे एक टाइम तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है टू इयर्स या सेवन मंथ्स, ओके, या टू मंथ्स भी हो सकते हैं कुछ लोगों के लिए, ओके। ये टाइम हो सकता है आपके लिए। मूविंग ऑन, सो आपको मूव ऑन करने के लिए बोला जा रहा है गाइज, ओके, मूव ऑन करिए आप कहीं भी हो, क्या पता आपका यहाँ पे जहाँ पे आप रहते हो वहाँ शादी होनी ना हो एंड कहीं और जाकर आपकी लाइक फॉरेन चले जाते हैं लोग, वहाँ पे जाके मैरिजेस हो जाती हैं उनकी, ठीक है, या किसी और स्टेट कंट्री में जाकर, ठीक है, लाइक ये भी हो सकता है कि शादी के बाद आपको कहीं दूर मूव करना पड़े, तो ऑफ कोर्स ये तो होता ही है, ठीक है, मूव तो करना ही पड़ता है मैरिज के बाद। क्या आपका बॉय बॉयज़ हैं जो उनको मूव करना पड़ जाए, ठीक है, अपनी वाइफ के लिए, ये भी हो सकता है। So foundation and achievements, four of wands का ही कार्ड है गाइस ये, ठीक है, आपकी लाइफ में फाउंडेशन क्रिएट होते हुए दिख रही है। अचीवमेंट्स गाइस आप दोनों ही मिलकर पाने वाले हो, ठीक है, अचीव करने वाले हो चीज़ें मिलकर, ठीक है।
Suffering in silence. तो गाइज अगर आप सफ़र कर रहे हो साइलेंस में, अकेले में, तो गाइज आपको बोला जा रहा है कि आप अपनी लाइफ में सफ़र नहीं करोगे आगे आने वाले टाइम में, ठीक है। आपके पर्सन आपके साथ रहेंगे, आपकी फैमिली आपके साथ देने वाली है, ठीक है। हर टाइम साइलेंस में नहीं रहना है, आपको अकेला फील नहीं करना है, ना ही आपको अकेले में सारी प्रॉब्लम्स अपने ऊपर ले लेनी है। आपको अपने फैमिली मेम्बर्स को भी उसके में इंक्लूड करना है, ठीक है, सो that वो गाइस आपकी हेल्प कर पाएँ, ठीक है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स का ही कार्ड दिख रहा है गाइस ये, बट यहाँ पे है financial and material changes. So आपके लिए फाइनेंशियल एंड मटेरियल चेंजेस आते, आने, आते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। लाइक like आपकी लाइफ में अगर अभी फाइनेंशियली कंडीशंस आपकी अच्छी नहीं चल रही है तो गाइस आफ्टर मैरिज आपकी लाइफ में जो भी आपके पर्सन है ना, वो पर्सन आपकी लाइफ में बहुत सारी अबंडेंस लेकर आ सकते हैं। एंड ये भी हो सकता है कि आप दोनों की लाइफ में अभी चेंजेस चल रहे हैं, ये शादी के बाद बहुत बड़े चेंजेस आ सकते हैं आपकी मैरिज के बाद, ठीक है। यहाँ पे है आपके लिए टेम्पटेशंस, डेविल का कार्ड है, एक दूसरे के लिए पैशनेट रहोगे आप लोग, ठीक है। एक दूसरे, एक दूसरे को पाने की चाहत रहेगी एक दूसरे में, ठीक है। सो यहाँ पे टेम्पटेशन डेविल है, पैशनेट एनर्जी रहती है आप दोनों में, ठीक है। एक दूसरे के लिए फायर होना मन में, ठीक है, एक दूसरे के लिए प्यार होना मन में। सो कि यस यही पर्सन है मेरे लिए और कुछ नहीं है, ठीक है। अट्रैक्शन होना एक दूसरे के लिए, ये भी यहाँ पे दिखाया जा रहा है। सो आपके पर्सन बहुत अट्रैक्टिव फील करेंगे आपकी तरफ एंड आप भी। So deception and envy. So guys यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि डिसेप्शन एंड एनवे, लाइक आप सीरियस, यहाँ पे भी आपको मैं दिखा दूं एनवे है एंड यहाँ पे भी एनवे है। सो गाइस यहाँ पे मैं एक आपको एक या दो तीन बातें बताऊंगी तो आपसे कोई भी चीज़ रेजोनेट होती होगी तो गाइस आप सोच सकते हो कि यस ऐसा हो सकता है। आपको पहले ही अवेयर रहना है, ठीक है। मैं अवेयर कर रही हूँ आपको। कुछ लोग हो सकते हैं आपके, आपसे जेलस हो सकते हैं, ठीक है, बट यूनिवर्स आपके साथ सब अच्छा ही करेंगे, ठीक है। सो आपने यूनिवर्स कार्ड को भी पिक किया है, स्ट्रेटजी कार्ड को पिक किया है, तो यूनिवर्स आपके लिए स्ट्रेटजीज बना रही है। एंड कुछ चीज़ें हो सकती हैं जिसमें आपको धोखा मिल सकता है, सो उसके ऊपर उसके लिए अवेयर रहना है। अब धोखा ऐसे भी हो सकता है कि आपके जो पर्सन है ना, आप इनको नहीं जानते हो, आप इनकी एज नहीं जानते हो, बट आपसे ये धोखा हो सकता है कि आपसे एज इनकी छुपाई जाए, ठीक है। आपको आफ्टर मैरिज पता चले ये थर्टी वन के नहीं थर्टी फोर के हैं, या थर्टी फोर के नहीं थर्टी एट के हैं, या थर्टी के नहीं थर्टी फाइव के हैं। सो ऐसा कुछ हो सकता है, आपको पता चल सकता है, ठीक है। एंड लाइक कुछ और भी हो सकते हैं रीजंस। यहाँ गाइस कुछ लोग आपसे जेलस हो सकते हैं, एनवे हो सकते हैं आपसे, ठीक है। सो उनके, उनसे आपको बचकर रहना है। एंड ये लोग आपके गाइस माइंड में बहुत गलत चीज़ें भी डाल सकते हैं, मेंटल कॉन्फ्लिक्ट भी एक तरह से दिख रहा है। सो आपको मेंटली स्ट्रेस देती हुई दिख रही हैं ये सब चीज़ें, बातें, ठीक है, जो भी ये हो रही हैं।
सो, यहाँ पे गाइज आपको यही गाइडेंस दी जा रही है कि इन सब लोगों से और इन सब चीज़ों से आपको अवेयर किया जा रहा है, पहले ही आपको वार्न किया जा रहा है। सो आपको इन सब चीज़ों का ख्याल रखना है आने वाले टाइम में आफ्टर मैरिज, ठीक है। सीधे थर्ड डेक है गाइज ये, ठीक है। एक से स्ट्रेटजी आपने पिक कर लिया था, एक से व्हील ऑफ फॉर्चून आ गया एंड सीधे यहाँ पे है व्हील ऑफ फॉर्चून नहीं, आई थिंक, हाँ जी व्हील ऑफ फॉर्चून आ चुका था, ठीक है, टैरो कार्ड से, जो ट्रेडिशनल टैरो डेक है। यहाँ पे गाइज डेस्टिनी आ चुका है। सो डेस्टिनी आपका साथ देती हुई दिख रही है गाइज, ठीक है। सो आपकी लाइफ में डेस्टिनी बहुत बिग रोल प्ले करने वाली है। आपकी लाइफ में साइकिल्स चलते हुए दिख रहे हैं, ठीक है, बहुत सारे। सो इन साइकिल्स को कंप्लीट करके ही आप लोग आगे बढ़ सकते हो। टेन टेन आपको बहुत दिखता होगा, या टेन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है गाइज, ओके। फाइव नंबर, फिफ्टीन, फोर, सिक्स, नाइन, सेवन, ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं गाइज, ओके। सो यहाँ से गाइज आपके लिए गाइडेंस भी देख लेते हैं आफ्टर मैरिज आपको क्या जानने की ज़रूरत होगी, ठीक है। आपको यहाँ से फोर कार्ड्स देखने को मिलेंगे आपकी रीडिंग के लिए। So guys it's a general reading, so keep an open mind. And also अगर आपको अपने लिए पर्सनल रीडिंग बुक करवानी है आप लोग मुझे डीएम कर सकते हो इंस्टाग्राम के ऊपर, लिंक गाइज डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, एंड ऑल्सो अबाउट सेक्शन में भी है, ठीक है, वहाँ से आप सीधा पहुँच जाओगे, ठीक है। एंड फॉलो करके मुझे डीएम कर सकते हो आप लोग। अगर आप वहाँ इंस्टाग्राम नहीं यूज़ करते हो तो गाइज आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में भी बोल सकते हो, ओके। एंड अपने नोटिफिकेशंस ऑन रखना सो that मैं जब भी आपको मैसेज करूँ आप लोग मुझे रिप्लाई दे पाओ उसी टाइम। सो यहाँ पे है expect powerful change, new moon eclipse. So guys आपकी लाइफ में पावरफुल चेंजेस आने वाले हैं आफ्टर मैरिज, ठीक है। बहुत बड़े बड़े, मैंने आपको कहा ना, big changes are coming in your material life also, financial life also, okay. Love life में तो आ ही रहे हैं एंड ऑल्सो मटेरियल लाइफ में भी आपके आ रहे हैं बहुत बड़े चेंजेस। एक्सपेक्ट करिए पावरफुल चेंजेस को, ठीक है। And also your commitment is being tested, आपकी जो कमिटमेंट है ना उसको टेस्ट किया जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से, okay. Hold your vision, so आपको होल्ड करके रखना है अपने विजन को, ओके। आपका जो विजन है, मतलब आपकी जो थिंकिंग है उसको होल्ड करके रखिए, ठीक है। So hold your vision everyone. A personal issues reaches resolution. So guys अगर आप इस पर्सन को जानते हो तो आप दोनों में जो भी इश्यूज चल रहे थे वो रेजोल्यूशन तक पहुंचेंगे, ठीक है, आफ्टर मैरिज। एंड ऑल्सो अपना होल्ड करके रखिए विजन, जो भी आपने सोच रखा है उसके बारे में सोचिए एंड एक्सपेक्ट करिए पावरफुल चेंजेस को, okay. And guys bottom of the deck, be bold and make the first move. So guys bold बनिए एंड फर्स्ट मूव लीजिए, ओके, अपने लिए जो भी आप चाहते हो करना उसको पहले कीजिए, ठीक है। बोल्ड बनिए, अपने लिए भी स्टेप्स लीजिए। ऐसा नहीं कि अपनी फैमिली वालों के लिए ही अपनी लाइफ जीनी है या शादी के बाद अपने बारे में कुछ सोचना ही नहीं है। ओके, सो आपके पर्सन भी आपके बारे में बहुत अच्छा सोचते हुए दिख रहे हैं, एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो भी आपके साथ powerful changes. Okay so guys यहाँ से देख लेते हैं। ओके, क्या आता है आपके स्पिरिट गाइड्स की तरफ से मैसेज, कौन से गॉड एंड गॉडेसेस आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं आपकी मैरिज से रिलेटेड। ओके सो यहाँ पे आया है Almora. Almora presence, the universe is with you, we are a clock of protection and love. So guys आपके लिए ये मैसेज आया है कि अवेकन करिए अपने आप को, अवेकनिंग अपना प्रोसेस चलाइए। Okay, and also it's this the universe is with you guys, जो यूनिवर्स आपके साथ है एंड ऑल्सो आपकी लाइफ में प्रोटेक्शन आपको दी जा रही है यूनिवर्स की तरफ से एंड आपको प्यार दिया जा रहा है, जो आप चाहते हो, जितना प्यार चाहते हो आप उतना आपको प्यार दिया जा रहा है। लॉर्ड शिवा, इतनी ज़्यादा ये कार्ड उछल कर गिरा है ना गाइस, आ, आपको शायद नहीं दिखा होगा बट यस मुझे पता है उछला है ये कार्ड। ओके, नीचे गिरा है लॉर्ड शिवा का। सो आपके लिए मैसेज था, वैसे वैसे मैं नहीं लूँगी ठीक है ये कार्ड, बट मैंने लिया बिकॉज आप मुझे लगा कि आपके लिए कोई ना कोई इंपॉर्टेंट मैसेज है यहाँ पे। सो लॉर्ड शिवा आपकी लाइफ में खुशियाँ लेकर आते हुए दिख रहे हैं। आपको कहा जा रहा है कि ऊपर उठिए, ऊंचाइयाँ छूने की कोशिश करिए, ऑनर करिए अपनी इनर विज फोर्स को एंड स्टेप्स आपके लिए लिए जा रहे हैं गाइज। ओके, यूनिवर्स की तरफ से एंड डांस करना है यूनिवर्स के साथ, नाचिए गाइज मिलकर, ठीक है, सो दैट आपको अच्छा फील हो एंड यूनिवर्स भी अच्छा फील कर पाए। Surfaces base ascension, move into your true self, rise above the darkness, the light is there. So guys आपको राइज करने के लिए कहा जाए, rise above the darkness, darkness से ऊपर उठिए, move into your true self, move करिए गाइस अपनी ट्रू सेल्फ की तरफ, ठीक है, जो भी आपकी रियल सेल्फ है उसकी तरफ मूव करिए। ओके, एंड ऑल्सो आपको कहा जा रहा है डार्कनेस से ऊपर उठिए एंड ऑल्सो आपके लिए रोशनी यहाँ ही है। यहाँ पे आप देख सकते हो इस कार्ड में आप लोगों को यही मैसेज दिया जा रहा है, डार्कनेस से दूर जाकर रोशनी की तरफ बढ़िए। ओके, सो सेम मैसेज है यहाँ पे अगेन आया है। सो, यहाँ पे आर्कएंजल माइकल, ट्रस्टिंग हेवन, आपको ट्रस्ट करने की जरूरत है गाइस हेवन के ऊपर। You are in safe, angels stand close, आपके साथ हैं एंजल्स। सरेंडर कर दीजिए अपने concerns and also guys after allow करिए मिरेकल्स को अपनी लाइफ में कि मिरेकल्स आपकी लाइफ में हो पाए। ओके सो गाइज अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो तो like this reading, subscribe to my channel, share this video with your family and near and dear ones guys, as you wish. बाकी आप लोग आप लोगों को पता है क्या करना है। अगर आपको अपने लिए पर्सनल रीडिंग बुक करवानी है तो गाइज आप लोग करवा सकते हो डीएम करके इंस्टाग्राम पे। ओके सो गाइज अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe guys, bye.
So hello my beautiful souls, welcome to my channel People Tarot. So guys, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग भी अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होंगे। My pile two. So guys, आज हम रीडिंग लेकर आ गए हैं गाइस आपके लिए who will you marry, aapki shadi kisse होने वाली है गाइस, ठीक है। सो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है एंड बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है हमारी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए गाइस ये, ओके। सो आज आपके लिए ये रीडिंग आ चुकी है गाइस। तो यहाँ पे अगर आपके नेम का पहला अक्षर गाइस एन से लेके जेड के बीच में आता है, या फिर गाइस केयरिंग कनेक्शन कार्ड को आपने पिक किया है, ठीक है, इंट्यूटिवली, तो आपके लिए थी second pile guys, okay. So यहाँ पे सबसे पहला मैसेज आपके लिए यही जाता है कि आपके जो भी पर्सन हैं वो गाइस आपके soulmate हो सकते हैं, आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करने वाले होंगे। केयरिंग कनेक्शन दिख रहा है यहाँ पे, ओके, आप दोनों का। एंड गिफ्टी नेचर हो सकता है आपके पर्सन का, ओके, उनको गिफ्ट्स देना पसंद हो सकता है, लाइक आपके बिना बोले ही वो आपके लिए कुछ ना कुछ ले आएंगे, मतलब वो गिफ्ट की तरह ही आपको देंगे वो चीज़, ठीक है। सो यहाँ पे गाइज आपके लिए 14 नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है, 1 नंबर, 4 नंबर, 5 नंबर, 14 नंबर, 14, ओके। सो यहाँ पे ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं गाइज, ओके। सो गाइज देख लेते हैं आपके लिए बाय टैरो, थ्रू टैरो क्या आता है आपके लिए, किससे होगी aapki shadi अगर आपके नेम के इनिशियल्स एन से लेके जेड के बीच में है, या फिर आपने केयरिंग कनेक्शन कार्ड को पिक किया है, ठीक है। सो स्टार्ट कर लेते हैं गाइस, ओके। टेम्परेंस, ओके, कब तक होगी गाइस आप लोगों की शादी? अ, बीच में ही कहीं गाइस मैं बता दूंगी, ठीक है। फर्स्ट पाइल वालों का तो कम ही टाइम है, लाइक 2 इयर्स भी हो सकता है, 2 मंथ्स भी हो सकता है, 7 मंथ्स भी हो सकता है, ओके। सो यहाँ से देख लेते हैं, 5 of cups, ace of pentacles, the world card, 2 of cups, okay, 4 of cups, 4 of cups and 5 of cups cards का इस फर्स्ट पाइल में भी आए थे। सो दो कार्ड्स, तीन कार्ड आ गए। ओ my God, इतने सारे तो नहीं लूंगी गाइस मैं, ज़्यादा हो गई ये, दो ही कार्ड्स चाहिए हमें और अभी वो 4-5 कार्ड्स थे, सो इसलिए okay. 3 of cups, see this, 3 of cups, 4 of cups, 5 of cups.
लास्ट कार्ड है गाइस आपके लिए टावर। आप देख सकते हो two of cups, three of cups, four and five, मतलब ग्रोथ, इमोशंस में ग्रोथ, मतलब एक दूसरे की तरफ पहले गाइस आप बहुत प्यार करोगे एक दूसरे से, ठीक है। देन गाइस थोड़ा सा सेलिब्रेशन होता हुआ दिख रहा है, ये यहाँ पे थोड़ी सी स्टोरी दिख रही है। देन आपको यूनिवर्स दोनों को एक करने के लिए जुट गई है। देन गाइस आप दोनों एक दूसरे से, या तो आपके पास दो बहुत सारे ऑप्शंस आ चुके हैं तो गाइस उनमें से आपको चूज करना है, ठीक है, एक चीज़, या फिर गाइस आपकी लाइफ में जो ये ऑप्शंस हैं आप इनको ना ट्रीट करके एक पर्सन चूज कर लेते हो इनमें से, ठीक है। सो ऑफ कोर्स वो पर्सन आपके soulmate होते हैं या आपको किसी भी जरिए वो मिले, बट गाइस आपने अपने फैमिली फ्रेंड्स को बताया, ठीक है, बट वो नहीं माने, ठीक है, वो नहीं मान रहे, सो आप सैड हो इस वजह से, ठीक है। But after that guys tower moment आएगी, अनएक्सपेक्टेडली आपकी शादी इस पर्सन को से होगी, ठीक है। यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल्स है, आपसे बहुत ज़्यादा लाइक मनी रिलेटेड इश्यूज नहीं दिखने वाले हैं आपको इनसे मैरिज करके, ओके, शादी करके। सो, यहाँ पे है टेम्परेंस, थोड़ा पेशेंस रखिए, पेशेंस रिक्वायर्ड है यहाँ पे, ठीक है, पेशेंस रखना ही पड़ेगा गाइज, ओके। अगर आपको आगे बढ़ना है एक दूसरे के साथ तो पेशेंस तो रखना ही पड़ेगा। कभी किसी की लाइफ में कुछ ना कुछ वो अचीव कर रहा है, कभी किसी की लाइफ में, ओके। सो ये सब चीज़ें चलती रहती हैं, ओके। एंड ऑल्सो आपके लिए सेजिटेरियस राशि इंपॉर्टेंट होती है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, ओके, ये साइंस आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, Taurus, Capricorn, Leo, Aquarius and Capricorn and also guys Scorpio, okay, Taurus, ये साइंस आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं sun, moon, rising and north node में। सेलिब्रेशंस आते हुए दिख रहे हैं गाइस आफ्टर मैरिज भी, ठीक है, आफ्टर मैरिज आपकी लाइफ में सेलिब्रेशंस आएंगे, ओके। अनएक्सपेक्टेडली आपकी लाइफ में कुछ न्यू हो सकता है, न्यू बिगिनिंग्स हो सकती हैं, ठीक है। एंड एंजल्स की तरफ से आपको मनी वाइज गाइस अच्छा ही रखा जा रहा है, ठीक है। आपको यहाँ पे यूनिवर्स की तरफ से ब्लेसिंग्स भी देती दी जा रही हैं, ठीक है, आपको, सो that आप अपनी लाइफ में उन ब्लेसिंग्स को कलेक्ट कर पाओ, ठीक है, इकट्ठा कर पाओ एंड एक जगह कर दो उन सब चीज़ों को, ओके। एंड यहाँ पे है वर्ड कार्ड, यहाँ पे आपको कहा जा रहा है आपके साइकिल कंप्लीट होता हुआ दिख रहा है कोई एक, ठीक है, आप साइकिल कंप्लीट करके आगे जाते हुए दिख रहे हो कि अपनी लाइफ में। सो, जो मैंने साइंस बताए थे यू वो यहाँ पे आ ही जाएंगे। एंड टावर मतलब स्कॉर्पियो, मंगल, गुस्से वाला गाइस, आपके पर्सन गुस्से वाले होने वाले हैं, ठीक है। And bottom of the deck seven of swords. So seven of swords guys यही बताता है कि आपकी लाइफ में आ, जो भी पर्सन गाइस आएंगे उनसे आपको बचकर रहना है, या आप एवल आई से बचकर रहिए, ठीक है। धोखा मिल सकता है आपको कहीं से भी। मिडल एनर्जीज गाइस, यहाँ पे एक page of swords, page of swords guys pages की एनर्जीज में ही रहते हैं, ठीक है। एंड ऑल्सो पेजेस गाइस क्या होता है, इतना हार्डवर्क इनको करना पड़ता है, ये तब जाकर गाइस, अ, पहुंचते हैं आगे वाली सिचुएशन पे, लाइक नाइट्स बनते हैं, देन नाइट्स के ऊपर बहुत सारा हार्डवर्क करना पड़ता है, देन गाइस ये किंग या क्वीन बनते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे पेज ऑफ स्वॉर्ड्स है, आपके बारे में चेकिंग होते हुए दिख रही है कहीं पे, ठीक है। एंड ऑल्सो सैड फील नहीं करना है, अलोन फील नहीं करना है, फील करना है कि यस मेरे साथ सभी हैं, ठीक है। सो यहाँ पे देख लेते हैं गाइज और आपके लिए क्या आ रहा है। टू ऑफ कप्स है तो गाइज soulmate कार्ड तो है ही, ओके। प्यार बहुत होगा दोनों में स्टार्टिंग में, एंड आगे भी ऐसा ही दिख रहा है, एंजल्स आपको प्रोटेक्ट कर रही हैं अपनी, ठीक है। सो यहाँ से देख लेते guys walking away. So guys आपको वॉक अवे करने के लिए कहा जा रहा है। पास्ट एक्सपीरियंस, जो भी नेगेटिव एक्सपीरियंसेस हैं, नेगेटिव, अ, चीज़ें हैं, उनके ऊपर फोकस ना करते उनको, उनसे वॉक अवे करिए, ठीक है। अप्रिसिएशन मिलता हुआ दिख रहा है गाइस आपको आने वाले टाइम में, ओके। अप्रिशिएट किए जाओगे आप लोग, ठीक है। एक्शन, सो गाइस एक्शन आपको यही बताते हैं कि आपकी लाइफ में, अ, आप लोगों को एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, यूनिवर्स आपके पीछे और भी लोगों को लगा देती है, ठीक है। सो आपको जो भी पसंद आया आप उसके लिए आगे बढ़ सकते हो उसको चूज करके, ठीक है। सो यहाँ पे सीधे अगेन टावर कार्ड है गाइस, टेन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सो यहाँ पे है strong warning, so tower moment से बचकर ये अनएक्सपेक्टेडली कुछ ना कुछ हो सकता है, ठीक है। सो यहाँ पे अप्रिशिएशन मिलता हुआ दिख रहा है आप लोगों को, वॉकिंग अवे दिख रहा है यहाँ पे, ओके। डोर टू रोमांस, आपके लिए रोमांटिक फीलिंग्स आते हुए दिख रही हैं गाइस, ठीक है। आपको बोला जा रहा है कि रोमांस आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है, ओके। थर्टी थ्री नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है गाइस, ओके। एंड रोमांस आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है गाइस। एंड, uh, आपके लिए डोर ओपन होते हुए दिख रहे हैं, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा रोमांटिक भी हो सकते हैं, ओके। ये भी यहाँ पे दिख रहा है। थिंकिंग वुमेन, आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रही हो, इतनी थिंकिंग मत करिए या थिंकिंग मत करिए गाइस, बॉयज़ हो अगर आप, सो मेल फिगर गाइस आप लोग भी मत ज़्यादा सोचिए, शादी हो ही जाएगी, okay. Just wait and watch guys, okay. ये करना है आपको, यूनिवर्स आपकी लाइफ में खुद लेकर आएंगे आपके पर्सन को, ठीक है। जब होनी होती है तो हो ही जाती है गाइस, ठीक है। सो बटरफ्लाई है यहाँ पे, यूनिवर्स आपका साथ देते हुए दिख रही है, ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही है, चेंज आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है, ठीक है। फोर्टी सेवन नंबर इंपॉर्टेंट होता है, eleven number, thirty three, ten, twenty seven, nine, fifteen, six, seventeen and eight. So guys ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं sun moon rising and north node में, ओके।
सो आपकी ये डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, ये गाइज आपकी लाइफ में आपके बर्थ मंथ हो सकते हैं। ओके, सो एनवे यहाँ पे again envy guys, envy envy envy, I don't know why but yes envy first pile में भी आया था, यहाँ पे भी आ चुका है। I don't know why आजकल ये बहुत ज़्यादा कार्ड आ रहा है, बहुत लोग आपसे या तो जेलस फील कर रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ हो सकती है, नज़र लग जाती है ना जैसे, सो वो सब चीज़ें दिख रही हैं यहाँ पे। ओके, सो आपकी लाइफ में आपको ओवर थिंकिंग करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपके लिए रोमांटिक फीलिंग्स आते हुए दिख रही हैं, ठीक है। एंड स्ट्रॉन्ग वार्निंग है यहाँ पे, ऑफ कोर्स आपकी लाइफ में अनएक्सपेक्टेडली ही कुछ होगा, ठीक है। अनएक्सपेक्टेडली आपने एक्सपेक्ट भी नहीं किया होगा, उस आपकी शादी हो जाएगी, ये हो सकता है, आपका रिश्ता पक्का हो जाएगा, ये हो सकता है, ठीक है। सो गाइज यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए क्या आता है। ओके, यहाँ पे है guys trapped in fear. So guys trapped in fear हो आप लोग, ठीक है। आपको बोला जा रहा है आप बाहर निकले इस फियर से, ठीक है। आप लोगों को जो भी थिंकिंग मेंटल आपके माइंड में कन्फ्लिक्ट्स चलते हैं, ये हो गया, ये ऐसा नहीं हुआ, ये ऐसा होना चाहिए था। सो गाइस यही आपकी लाइफ में ट्रैप बन रहे हैं आपके लिए। Okay, so trapped in fear. So आप लोग इनमें बंधा हुआ हो, आपके पर्सन आपको निकालने के लिए आएँगे, ठीक है, यहाँ के लिए। पेशेंस, पेशेंस गाइस आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है, ठीक है। पेशेंस आपको यूनिवर्स बता रही है कि पेशेंस आपको रखना ही पड़ेगा। ओके, सो प्रॉस्पेरिटी बिगिन, आपकी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी आते हुए दिख रहे हैं guys. Okay, ace of pentacles का ही कार्ड है, आपको पार्टनरशिप में भी काम कर सकते हो आप लोग, ठीक है, ये बोला जा रहा है आपको, ठीक है। सो बैलेंस बना के चलिए अपनी लाइफ में। इलेवन नंबर आया था, okay, so eleven number guys balance बना के चलना है आपको वन वन की एनर्जीज में। ओके, सो यहाँ पे आपके लिए एट नंबर इंपॉर्टेंट होता है, fourteen, five, four, one, eleven, two, nine, eighteen. Okay, so shadow moon का कार्ड है गाइज ये। Okay, so last one is three number guys आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, and also solar plexus chakra. Okay, so guys यहाँ पे आपको बताया जा रहा है बैलेंस आपकी लाइफ में आता हुआ दिख रहा है लास्ट डिकेड में। ओके, एंड ऑल्सो आपकी लाइफ में आपको बोला जा रहा है अपने पास्ट को भूल कर आगे बढ़िए, प्रेजेंट की तरफ जाइए। ओके, एंड यहाँ पे फ्यूचर की तरफ के बारे में भी सोचिए। एंड यहाँ पे ये भी दिखाया जा रहा है कि जैसा आपके twinflame से भी आपकी शादी हो सकती है, जैसा आप सोचोगे वैसा ही वो भी सोचेंगे। Okay, and also solar plexus chakra आपको यही बताता है कि आपकी लाइफ में आप कितने कॉन्फिडेंट हो, कितना ही ज़्यादा will power है आपके अंदर। ओके, सो यहाँ पे यही देखा जा सकता है। एंड उसके ऊपर मेडिटेशन गाइज यूट्यूब पे भी होगी। ओके, सो वहाँ से आप देख सकते हो।
एंड आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग्स तो आ ही रही है पेंटिकल वाइज, ओके। सो यहाँ पे आपको पेंटिकल्स के बारे में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एंड यहाँ पे है डिसकंटेंट एंड बोर्डम। आप या आपके पर्सन गाइज ये फील कर रहे हैं इस टाइम पे, ठीक है, इस टाइम की ही एनर्जीज हैं। सो गाइज आप यहाँ पे बोर फील कर रहे हो, डिस्कनेक्ट फील कर रहे हो। फोर नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ओके। सो गाइज और देख लेते हैं आपके लिए क्या आ रहा है। सो, यहाँ पे आपके लिए एडवाइस देख लेते हैं गाइस सबसे पहले हम। Okay, so guys have faith in your dreams. So अपने विश्वास रखिएगा इस ड्रीम्स में, ओके। जो भी आपके ड्रीम्स रहे हैं उसमें विश्वास रखिए अपने, ठीक है। The end of a tough cycle approaches, full moon Capricorn. So guys आपके टफ साइकिल्स खत्म होने वाले हैं जो कनाडा में ओपन है, कैप्रिकॉन सॉरी जो कैप्रिकॉन साइन में है guys, full moon in Capricorn, the end of a tough cycle approach, आपके टफ साइकिल खत्म होते हुए दिख रहे हैं। What do you need to release? So guys आपको क्या रिलीज करने की जरूरत है? नेगेटिविटी, ओके। सो इस चीज़ को रिलीज करिए अपने माइंड से, बॉडी से, ठीक है। नेगेटिव सोचना ही नहीं है, ना ही सुनना है। Communication is key. So communication guys आपके फ्यूचर स्पाउस के साथ की होगी बात करने की, ठीक है। एंड शादी से पहले या उसके बाद भी कभी कभी। Your commitment is being tested. So आपकी कमिटमेंट को टेस्ट किया जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से, ओके। सो आपको बोला जा रहा है आप अपनी लाइफ में आपकी कमिटमेंट को रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, ठीक है। आपकी कम्युनिकेशन इंपॉर्टेंट है, आपको कम्युनिकेशन करते रहना है, ठीक है। एंड आपको क्या रिलीज करने की ज़रूरत है? आपको नेगेटिविटी रिलीज करना है एंड पॉजिटिव को गेन करने की ज़रूरत है, ओके। सो यहाँ पे have faith in your dreams. So dreams के ऊपर अपने फेथ रखें, जो भी आपके विश्वास हैं उनके ऊपर फोकस करिए, ठीक है। सो गाइस यहाँ से देख लेते हैं, ओके। यहाँ पे गाइस लास्ट मैसेज है आपके लिए, आपके लिए स्पिरिट गाइड्स की तरफ से मैसेज है dharma unfolding. So remember that you are on a path, take one step at a time to happiness. So guys remember, याद रखिए कि आप एक पाथ पे हो, आप खुशियों के पाथ पे चल रहे हो, ठीक है। एंड आपका ये लाइफ में मोटिव होना चाहिए कि लोगों को कैसे खुश रखना है, ठीक है। कुटुम्बी आया है, you already know the answer you seek. So guys clock of wisdom, आपके पास विजडम बहुत हो सकती है, ठीक है। आपको बोला जा रहा है you are already know, no, you already know the answer you seek, trust what you know. So guys trust रखिए, विश्वास रखिए आपको क्या चाहिए, ठीक है। आपको पता है आपको क्या चाहिए। एंड यहाँ पे भी लॉर्ड शिवा आ चुके हैं सेकंड पाइल में भी इतने शफलिंग के बाद। Transcendence rise up on your inner force, steps are being given, dance with the universe. So guys dance करिए यूनिवर्स के साथ, यूनिवर्स आपके साथ हैं, भगवान शिव आपके साथ हैं, ओके।
सो यहाँ पे last on the Shekinah sacred self. So आपको बोले अनलीज करिए अपने स्पिरिट को, कि एक्सप्रेस करिए अपने गिफ्ट्स को, dance dance your sacred rhythm of life. So guys dance करिए सेक्रेड रिदम के साथ लाइफ में, ओके अपने। So guys bottom of the deck Lord Shiv Ganesha है। इन्फिनाइट अबंडेंस आपकी लाइफ में एंटर हो जाएगी आपके पर्सन के आने के बाद, स्पिरिचुअल हो जाओगे आप लोग आने के बाद उनके, ओके। सो गाइस अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो तो like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना गाइस। एंड अभी के लिए इतना ही गाइस। हर हर महादेव, राधे राधे, बाय।